नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे cicada के बारे में। Cicada या फिर cicada आप कह सकते हो। Cicada बेसिकली यूके में बोला जाता है और cicada जो है वो यूएस के अंदर प्रोनाउंस किया जाता है। तो ये एक प्रकार का इंसेक्ट है जो कि बड़ी मात्रा में इस समय यूएस के अंदर देखने को मिल रहा है। बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट और सिग्निफिकेंट फिनोमेना है, मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो के अंदर। लेकिन यहां पर आपको जो बाइडन से रिलेटेड कुछ न्यूज सुनने को मिलेगी। Cicada overrun White House press plane, कुछ देर के लिए उनके प्लेन को रोकना पड़ गया था जो बाइडन के प्लेन को, हम सब जानेंगे। और इसका प्रोसेस क्या है, बताया जाता है कि 17 साल बाद, 17 इयर्स के बाद ये अंडरग्राउंड से निकलता है और बाहर आता है। तो बहुत कुछ इंटरेस्टिंग जानने को आपको मिलेगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो इसके बारे में सारी जानकारी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहां से आप हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर सकते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं एग्जैक्टली हुआ क्या है। देखिए यहां पर यूएस प्रेसिडेंट जो बाइडन का जो पहला फॉरेन ट्रिप था वो निकल रहे थे, वॉशिंगटन डीसी से वो निकल रहे थे, और उसी के बीच कई सारे जो cicada इंसेक्ट है वो आपका अटैक कर गया। मतलब कि बहुत सारे इंसेक्ट ये आ गए थे जिसकी वजह से कुछ देर के लिए रोकना पड़ गया था। इवन जो बाइडन के ऊपर भी जो है एक cicada जो है वो गिरा था। आपको मैं यहां पर वीडियो भी दिखाता हूं, देखिए किस तरह से जो cicada है ये अभी आप देख पाओगे। तो इस तरह का कुछ न्यूज सामने आ रहा था कि cicada के बारे में काफी लोग चर्चा करने लग गए थे। तो बेसिकली क्या होता है कि यहां पर अलग-अलग अमेरिकन स्टेट्स में आप देखिए तो कई सारे जो cicada है, इंसेक्ट है, वो आपका फैल गया है। और ये जो cicada की हम बात कर रहे हैं, it belongs to brood X, ये रोमन नंबर में लिखा हुआ है, बेसिकली ब्रूड 10 आप कह सकते हो। कई सारी चीजों में बांटा गया। Don't worry, मैं आपको एक एक चीज डिटेल में बताऊंगा, सब कुछ आपको डिटेल से यहां पर समझ में आ जाएगा। चलिए सबसे पहले देखते हैं कि ये brood x क्या है। यहां पर देखिए जो cicada होते हैं ना, जो इंसेक्ट होते हैं, मैं आपको ये जो आप पिक्चर देख रहे हो इस तरह का देखने को मिलता है। तो ये जो इंसेक्ट है वो काफी लंबे समय तक अंडरग्राउंड में रहते हैं। बेसिकली बताया जाता है कि दो मेन तरीके के आपको देखने को मिलेंगे। एक वो होता है आपका cicada जो कि 13 साल तक अंडरग्राउंड रहता है और वो 13 साल के बाहर जो है बाद में बाहर निकलता है। उसी प्रकार से कुछ cicadas ऐसे होते हैं जो यहां पर 17 साल के बाद अंडरग्राउंड से बाहर निकलते हैं। तो ये यहां पर जो हम cicada की बात कर रहे हैं जो 2021 में हमें इस समय देखने को मिल रहा है यूएस के अंदर, ये brood x से रिलेट करता है। अब देखो ब्रूड का मतलब क्या हुआ, brood refers to a population of cicada. देखो cicada क्या है, बहुत तरीके की पॉपुलेशन है, जैसे कि ह्यूमंस में आप देखोगे तो अफ्रीका में पॉपुलेशन मिलेगा, एशिया के अंदर, एशिया में भी, साउथ एशिया के अंदर। तो ह्यूमंस तो एक ही हैं, लेकिन बहुत सारे अलग अलग आपको पॉपुलेशन देखने को मिल रहे हैं। तो अलग अलग फीचर्स होते हैं कई लोगों के। तो यहां पर जो ब्रूड होता है ना वो डिफ्रेंशिएट करता है अलग अलग cicadas को, ठीक है। और उनका जिस प्रकार से इमरजेंस होता है, मतलब कुछ ब्रूड का यहाँ कुछ जो cicadas होते हैं वो 13 साल बाहर बा, बाहर निकलते हैं, कुछ यहाँ पर 17 साल बाहर निकलते हैं, और लोकेलिटी के हिसाब से भी होता है। यहाँ पर आप देख सकते हो यूएस के अंदर आपको अलग अलग लोकेलिटी में क्या होता है कि यहाँ पर 13 साल बाद, 17 साल बाद आपको देखने को मिलेगा, और इसी के लिए उसको नंबरिंग कर दी जाती है, brood 1, brood 2, 3, 4, 5, 6 करके आप देखने को यहां पर देख रहे होगे कि 17 साल में जो इमर्ज होता है यहां पर जो cicadas, उसको यहां पर बांट दिया गया है 1 2 3 4 करके। और आप यहां पर देख सकते हो येलो कलर में, ये आप देखिए 2021 में जो आया है इसको बोला जा रहा है brood x वाला जो cicadas की हम बात कर रहे हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि 2021 में आया तो पिछली बार कब आया होगा, ठीक 17 साल पहले ये निकला होगा अंडरग्राउंड से, तो इसका मतलब 2004 में ये निकला था और अब जाकर ये वापस से 2021 में आया। और नेक्स्ट टाइम कब ये निकलेगा उस एरिया के अंदर, ये निकलेगा 2038 में, ठीक है। और ये आप लेफ्ट में मैप में भी देख सकते हो, ये ईस्टर्न कोस्ट वाला साइड है जो यूएस का, और यहां पर ये जो एरियाज हैं येलो कलर में जो आप देख रहे हो, यहां पर ये निकलते रहते हैं हर 17 साल के बाद। उसी प्रकार से ब्रूड 1 वाला जो हो गया वो अलग एरिया में निकलेगा, 2 वाला यहां पर रेड कलर वाला जो आप देख रहे हो ये अलग एरियाज में निकलेगा, मतलब वहां पर भी 17-17 साल बाद निकलते रहते हैं। और कुछ ऐसे cicadas होते हैं जो कि 13 साल बाद इमर्ज होते हैं, तो यहां पर 2024 में निकलेंगे, फिर पिछले वाले कुछ निकले होंगे 2015 में, तो ऐसे इनका सर्कुलेशन जो है वो चलता रहता है। तो brood x की जो हम बात कर रहे हैं ना, यहाँ पर जो 10 वाला है, ब्रूड 10 की हम जब हम बात कर रहे हैं, तो ये बेसिकली आपका जो 17 साल बाद निकला है ये सबसे लार्जेस्ट है। लार्जेस्ट कहने का मतलब यह है इन टर्म्स ऑफ जो नंबर में ये बाहर निकले हैं, अंडरग्राउंड से बाहर निकले हैं, ये बहुत बड़ी मात्रा में निकले हैं। और पिछले साल भी आप देखोगे तो यहां पर निकला था ब्रूड 9, इसको बोला जा रहा है। 2020 में आप देख सकते हो यहां पर ब्रूड 9 जो है ये आपका पिछले साल भी निकला था, लेकिन ये दूसरे लोकेलिटी में निकला था। हर लोकेलिटी में अलग-अलग ये जो cicadas हैं वो आपको देखने को मिल-, मिलेगा। और जरूरी नहीं है कि ये सिर्फ 17 साल और 13 साल बाद ही निकले, अलग-अलग cicadas होते हैं, कुछ यहां पर हर साल भी निकलते रहते हैं, लेकिन उनकी संख्या उतनी होती नहीं है तो परेशानी नहीं होती है। लेकिन ये जो ब्रूड 10 वाला जो cicadas है जो इस समय चल रहा है यूएस के अंदर कुछ लोकेलिटी में, वो आपका सबसे बड़ी मात्रा में है, इसीलिए इतना ज्यादा हेडलाइन आपको देखने को मिलता है। अब हम देखते हैं यहां पर चीजों को समझने की कोशिश करते हैं कि ये करते क्या है, मतलब ये 17 साल तक नीचे क्यों रहते हैं और 17 साल के बाद बाहर क्यों आते हैं, बहुत सारे क्वेश्चन है। तो देखिए ये इनका भी डेवलपमेंट होता है, मतलब कि बर्थ से लेकर अडल्टहुड होने के बाद मृत्यु तक इनका भी जो पूरा स्टेज आप देखोगे तो 5 स्टेज देखने को मिलता है। जब ये पूरी तरह से अडल्ट हो जाते हैं, अडल्ट होने के बाद जो है 17 साल के बाद या 13 साल के बाद जो है वो बाहर निकलते हैं अंडरग्राउंड से। और अभी भी यहां पर साइंटिफिक जो एक्सपेरिमेंट है वो जारी है कि एग्जैक्टली इनको इतना टाइम क्यों लग जाता है। मतलब किसी भी स्पीसीज का अगर आप देखोगे तो 17 साल लगना अडल्ट होने में काफी वो हो जाता है। अब आप इसको ह्यूमन से कंपेयर मत कर लेना, यहां पर हम डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहे हैं। तो यहां पर 17 साल लग जाते हैं इनको डेवलप होने में, मतलब आपको डेवलप करने में ही 17 साल लग जा रहा है। तो ज्यादातर ये बताया जाता है कि ये अपने आप को बचाने के लिए, मतलब अगर वो पहले ही बाहर निकल जाएंगे तो तुरंत यहां पर उनको प्रेडेटर्स मिल जाएंगे और वो जो है तुरंत मृत्यु हो जाएगी उनकी। तो अपने आप को बचाने के लिए यहां पर 17 साल 13 साल बाद जो है वो निकलते हैं। और ये जब निकलते हैं तो अपना जो एक्सोस्केलेटन है, आउटर जो स्किन होता है उसको हटा देते हैं और विंग फॉर्म में ले लेते हैं। जैसा कि आप देख सकते हो कि इनका विंग्स जो है वो फिर बाद में दिखने लगता है। जब ये अंडरग्राउंड रहते हैं तो ये विंग्स उतना दिखता नहीं है, आउटर लेयर जो है वो आपका रहता है। लेकिन इनका मकसद क्या है, बाहर निकलने का मेन मकसद आप देखो, इसको भी अच्छे से समझिए। यहां पर मेल cicadas सबसे पहले बाहर निकलेंगे, जो मेल वाले जो होते हैं cicadas वो सबसे पहले निकलते हैं और ये क्या करते हैं, फीमेल्स को अट्रैक्ट करना स्टार्ट करते हैं। धीरे धीरे ये singing, they start singing and start attracting the females. और यहां पर जो मेल cicadas हैं वो सबसे ज्यादा लाउडेस्ट साउंड निकालते हैं, not just under the cicadas, बट पूरे इंसेक्ट वर्ल्ड में अगर आप देखोगे तो ये मेल cicadas बहुत ज्यादा लाउड साउंड जो है निकालते हैं, और फिर बा-, बाद में जब फीमेल अट्रैक्ट होती हैं तो वो क्लिकिंग साउंड निकालती हैं, ठीक है, अपने विंग्स के माध्यम से क्लिकिंग साउंड निकालती हैं। और ये पूरा जो प्रोसेस है, मेटिंग का जो प्रोसेस है दोनों के बीच में, वो एक महीने तक चलता है। तो इस समय आप यूं समझिए कि 17 साल बाद जो ये इस समय देखने को मिल रहा है ब्रॉड, brood x वाला, वो आपका मेटिंग का समय चल रहा है इस समय। तो इसीलिए 17 साल बाद, 13 साल बाद निकलते हैं ताकि मेट कर सके। इसकी वजह से क्या होगा, एग्स वगैरह जो अंडे वगैरह हैं वो दिए जाते हैं और ब्रांचेस के अंदर, ट्विग्स के अंदर जो है उनको रख दिया जाता है। और उस एग में से यहाँ पर जो बच्चे हैं जब वो निकलते हैं, 6 हफ्ते के बाद बताया जाता है वो निकलते हैं, और वो क्या करते हैं कि नीचे ग्राउंड पर गिर जाते हैं। ब्रांचेस मतलब ट्री के ब्रांचेस वगैरह पर जब रहते हैं तो निकलने के बाद वो ग्राउंड पर गिर जाते हैं। और ग्राउंड पर क्या है, सॉइल है, और धीरे धीरे अपने आप को प्रोसेस के माध्यम से वो कवर कर लेते हैं, मतलब सॉइल के अंदर ही रहते हैं वो 17 साल तक। और फिर जब वो अडल्ट हो जाएंगे फिर वो बाहर निकलेंगे 17 साल बाद, और फिर वही मेटिंग का प्रोसेस चलेगा, और इसी तरह से जो इनका साइकिल है वो चलता रहता है। तो बाहर निकलने का मेन प्रोसेस बेसिकली इसका मेन काम ही यही है कि वो अपने स्पीसीज को बच-, बचा सकें। मतलब कि जो हम कहते हैं ना वो डार्विन थियरी जो हो गया, सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट, तो उसी प्रकार से यहाँ पर चीजें चलती रहती हैं अपने आप को कंटिन्यू रखने के लिए अपने स्पीसीज को। और यहाँ पर, अ, ज्यादातर इसमें यह भी होता है कि जब वो बाहर निकलते हैं ना तो कई सारे फ्रॉग्स, फिश, बर्ड्स वो उनको खा जाते हैं, लेकिन ये इतने बड़ी मात्रा में निकलते हैं 17 साल बाद, 13 साल बाद कि ज्यादातर सर्वाइव कर जाते हैं बहुत सारे, और मेटिंग होने लगता है, और मेटिंग होने के बाद एग्स वगैरह दिए जाते हैं और ये पूरा प्रोसेस स्टार्ट हो जाता है। I hope कि आपको समझ में आ गया होगा ये अंडरग्राउंड का प्रोसेस है क्या, ये 17 साल 13 साल। अब यहां पर क्वेश्चन ये आता है कि ये इतना सिग्निफिकेंट क्यों है, ये जो brood x वाला जो है वो सिग्निफिकेंट क्यों है, क्योंकि इसका मेन कारण मैंने आपको बता दिया कि brood x वाला बहुत बड़ी संख्या में आते हैं, लार्जेस्ट नंबर में आते हैं और अक्सर हेडलाइन बनाता है। जैसे 2004 में पिछली बार जब आया था तो वॉशिंगटन डीसी में तो क्या हुआ था कि, अ, कल्चरल सीन में ये कन्वर्ट हो गया था, टी शर्ट्स पर, हैट्स के ऊपर, अ, इवन जो खाने के आइटम्स होते हैं स्मूथीज वगैरह, उसमें इसका डिजाइन बनाए जा रहे थे। तो इस तरह का अचानक से आपको देखने को मिलेगा। लेकिन क्वेश्चन ये आता है क्या ये डेंजरस होते हैं, क्या किसी प्रकार का नुकसान पहुंचा सकते हैं? देखिए ये कोई बाइट वाइट नहीं करते हैं, मतलब कि, अ, स्टिंग नहीं करेंगे, बाइट नहीं करेंगे। और लेकिन प्रॉब्लम क्या होती है, मैंने आपको बताया था जो मेल है इसका, जब वो गाना गाते, ये सिंग करते हैं फीमेल को अट्रैक्ट करने के लिए, तो बहुत ज्यादा अचानक से इतने सारे cicadas एक साथ गाने लग जाएंगे तो इनकी आवाज जो है, कोरस जो है वो 100 डेसिबल्स तक पहुंच जाती है साउंड। और 100 डेसिबल्स आप कंपेयर कर सकते हो, मतलब कि 1000 फीट पर जो जेट फ्लाई कर रहा है उस, उस तरह का साउंड होता है, मोटरसाइकिल जैसे चल रहा है वैसा साउंड आप 100 डेसिमल, डेसिबल आप कह सकते हो। तो थोड़ी देर के लिए तो आप सुन लोगे, लेकिन सेवरल आवर्स तक लगातार अगर ये ऐसे ही करते रहेंगे तो आपके, अ, जो हियर प्रॉब्लम्स है वो स्टार्ट होने लगेगी। तो इसके लिए थोड़ा सा बस प्रॉब्लम हो जाता है, अदरवाइज एज सच कोई डेंजरस उतना होते नहीं है। लेकिन यहाँ पर एक और इंटरेस्टिंग चीज मैं आपको बताता हूँ। देखिए अब इंसानों को क्या है, जो भी कुछ अच्छा मिल जाए वो, वो खा जाते हैं इसको। अब इंसेक्ट को भी यहाँ पर बताया जाता है कि खाया जाता है इसको चॉकलेट में डिप करके, ये आप देख पाओगे इस तरह से चॉकलेट में डिप करके यहाँ पर insects को जो है, इंसेक्ट ही है एक प्रकार का, राइट, तो इसके अंदर डिप करके और बहुत बे-, बेचा जा रहा है। यहाँ पर जो शॉपकीपर्स वगैरह हैं उनका कहना है कि दे आर वेरी डिलीशियस और लोग इसको बहुत पसंद भी करते हैं, जो भी है I don't know.
यहाँ पर। बट आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से आपको cicadas के बारे में सब कुछ जानने को मिल गया होगा। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए लेकर आया हूं, क्योंकि हम इंसेक्ट की बात कर रहे हैं तो इंसेक्ट में जो सबसे मेन कैरेक्टरिस्टिक, ध्यान रखिएगा क्वेश्चन में, सबसे मेन कैरेक्टरिस्टिक्स फीचर क्या होता है इंसेक्ट के अंदर, क्या आप बता सकते हो इन चार ऑप्शन में से? इसका जो राइट आंसर है दोस्तों आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, अगर आप वहां पर नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ, स्टोरीज के फॉर्म में आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए, अलग-अलग सोशल मीडियाज पर जुड़ना चाहते हैं तो आ सकते हैं। और अगर आपको इकोनॉमी पढ़ना है, किसी भी exam की प्रिपरेशन करनी है तो आप जरूर हमारे ऐप को डाउनलोड करिए, वेबसाइट विजिट करिए। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.